तो हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग? स्वागत है एक बार फिर से आप सभी लोगों का अच्छे एवं संपूर्ण शिक्षा देने के एकमात्र स्थान Abhipsa Education For Excellence के इस ऑनलाइन क्लासेस पर। तो बच्चों, जैसे कि आप सभी लोगों को मालूम है, हम बात कर रहे थे अपने एग्जाम सीरीज मिशन 2023 के बारे में, और लास्ट क्लास में हमने अपना अध्याय 12 जो कि था हमारा वृत्त एवं स्पर्श रेखाएं, इसको स्टार्ट कर चुके थे। बच्चों, पार्ट नंबर 1 में हमने वृत्त से संबंधित पहले तो बेसिक जानकारी ली और साथ ही साथ हमने एक नंबर वाले प्रश्न, टोटल मैं आपको 18 क्वेश्चन कराया हूं जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आज की इस क्लास में पार्ट 2 में मैं आपको तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कराने वाला हूं जो कि 4 नंबर के लिए पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। तीनों क्वेश्चन बिल्कुल एक ना एक प्रश्न आपके एग्जामिनर आपको देने वाले हैं। तो बिल्कुल आ जाइए, मेरे साथ जुड़ जाइए और आज की इस क्लास को हम स्टार्ट करते हैं। देख लीजिए बच्चों, तो हमारा जो मिशन चल रहा था उसका नाम क्या है? छत्तीसगढ़ बोर्ड परीक्षा मिशन 2023। और मैं आप सभी बच्चों को कक्षा 10वीं विषय गणित को पढ़ाता हूं। और आज का जो हमारा खूबसूरत सा टॉपिक होने वाला सर, इसका नाम है अध्याय 12 वृत्त एवं स्पर्श रेखाएं, और ये होने वाला है भाग 2। अगर कोई बच्चा डायरेक्टली भाग 2 को देख रहा है, पार्ट 2 को देख रहा है, तो उनसे मैं पहले कहना चाहूंगा कि वो पहले पार्ट 1 का वीडियो देखकर आए, क्योंकि पार्ट 1 का वीडियो देखे बिना वो पार्ट 2 अच्छे से समझ नहीं पाएगा। तो पार्ट 1 का वीडियो पहले देखो, फिर आप आओ पार्ट 2 पर, तभी आपको अच्छे से समझ में आने वाला है। देखिए, अब इसमें कोई भी फार्मूला वगैरह कुछ भी नहीं आने वाला है। जो भी जानकारियां थी, बेसिक कॉन्सेप्ट थे, इसको मैंने पार्ट 1 में आपको समझा दिया है। तो कोई भी फार्मूला वगैरह मैं यहां पर नहीं लिखवाने वाला हूं। डायरेक्टली हम जाना चाहेंगे अपने क्वेश्चन की ओर, और ये रहा आपका क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देख लो। आ जाओ, कुछ भी दम नहीं है। पूछा गया 2018 सेट ए बी सी, तीनों सेट में पूछा गया था 4 नंबर के लिए, 4 नंबर के लिए पूछा गया था, बिल्कुल उड़ा देंगे, कुछ भी दम नहीं इसमें, बहुत इजी क्वेश्चन है। आ जाओ, क्या बोला गया है कि आकृति में ओ जो है वृत्त का केंद्र है। यहां पर ये ओ आएगा ना, देख लो ना ध्यान से, ठीक है, ये है ओ। ये क्या है बच्चों, आकृति में जो ओ है वो वृत्त का केंद्र है। बिल्कुल सर, यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। पी क्यू एक जीवा है, यहां पर ये आपको पी दिख रहा है और यहां पर ये क्यू दिख रहा है। पी और क्यू को जो मिलाने वाली रेखाखंड है वो क्या है बच्चों, जीवा है। क्या है, जीवा है। तो पी क्यू क्या है, एक जीवा है। बिल्कुल सर, यहां तक की भी कहानी क्लियर है। फिर बोला गया है कि कोण पी आर क्यू, ये पी आर क्यू यानी कि इस कोण का मान हमें दे दिया गया 50 अंश। कितना दिया गया बच्चों, 50 अंश दे दिया गया। हमें निकालना क्या है, कोण ओ पी क्यू। अब सर यहां पर ओ पी क्यू कहां पर बना, देख लो, ये ओ हुआ और ये पी और ये क्यू, यानी कि इस कोण का मान हमें ज्ञात करना है। किस कोण के बच्चों, इस कोण का मान हमें ज्ञात करना है। सर बिल्कुल हम इसको ज्ञात कर लेंगे। अब ज्ञात कैसे करेंगे सर, मुद्दा ये देखो, तो आपको अच्छी बात यह है कि आपको चित्र बना बुनाया यहाँ पर दिया जाएगा, आपको सीधा आना है अपने सॉल्यूशन पर और लिखना यहाँ पर हल। देखो सर हम इसको आंसर कैसे दें कि हमें चार में से चार नंबर मिले, धैर्य बनाकर रखो, मैं बता रहा हूं। देखो पहली बात देखो, अपने हल को लिखेंगे कैसे, जो हमें दिया गया ना वहीं से हम स्टार्ट करेंगे। हमें यहां पर एक कोण का मान दिया गया था तो हम यहां पर लिखेंगे दिया है, दिया है। चलिए बच्चों बताइए क्या चीज हमें दिया गया है, दिया है कोण P P R Q, P R Q है ना, तो ये हो जाएगा कोण पी आर क्यू बराबर, सर हमें ये दिया गया पचास अंश, बिल्कुल हमने यहाँ पर चिपका दिया सर कोण पी आर क्यू बराबर पचास अंश दिया गया। अब यहाँ पर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन बोलने जा रहा हूं, देखो ये है हमारा वृत्त का केंद्र, तो वृत्त के केंद्र पर बनाया गया कोण, वृत्त के केंद्र पर बनाया गया कोण वृत्त के परिधि के शेष भाग द्वारा बनाए गए कोण के दो गुना होता है। मैंने एक लाइन बोल दी, क्या बोला मैंने कि वृत्त के केंद्र पर बनाया गया कोण, वृत्त के केंद्र पर यानी कि यहां पर जो कोण बनेगा ना वो वृत्त के परिधि के शेष भाग पर बने कोण के दो गुना होता है। तो शेष भाग में पचास अंश का कोण बन रहा है तो इस केंद्र पर बना कोण पचास का डबल हो जाएगा, यानी कि सौ अंश का हो जाएगा। बोलो यहां तक की कहानी क्लियर है सर, बिल्कुल अच्छे से समझ में आ चुकी है। देखो अब मैं यहां पर इसको लिखने जा रहा हूं, कैसे लिखूंगा देखो मैं बोल रहा हूं कि वृत्त के केंद्र पर बनाया गया जो कोण होता है वो वृत्त के परिधि के शेष भाग द्वारा बनाए गए कोण के दो गुना होता है। तो वृत्त के केंद्र पर कौन सा कोण बन रहा है, ये कोण। अब इस कोण का नाम क्या होगा सर, तो पी ओ क्यू, ये हो जाएगा कोण पी ओ क्यू बराबर किसके दो गुना होगा, तो कोण पी आर क्यू के दो गुना होने वाला है, तो दो गुना ये हो जाएगा कोण पी आर क्यू, ठीक है बिल्कुल। अब यहां पर देखो, अब यहां पर आपको रीजन को लिखना पड़ेगा कि सर यहां पर क्या रीजन लिखे। देखो बिल्कुल यहां पर मैं लिखने जा रहा हूं उस रीजन को, चूंकि चूंकि केंद्र पर बना कोण, बिल्कुल यहां पर इसको चिपकाना पड़ेगा, केंद्र पर बना कोण यानी कि वृत्त के केंद्र पर बना जो कोण है, कोण कोण, ठीक है, कोण वृत्त के परिधि के, वृत्त के परिधि के, परिधि के, परिधि के शेष भाग, शेष भाग पर, ठीक है, बने कोण का दोगुना होता है, बने कोण का दो गुना होता है। कितना बच्चों, दो गुना होता है, बिल्कुल दो गुना होता है, आपको लिख लेना है, मैं आपको जगह नहीं मिल रहा है तो यहीं पर इसको ब्रेक कर रहा हूं, दो गुना होता है बिल्कुल सर, मैं यहाँ पर रीजन को भी चिपका दिया। अब बाकी को मैं आपको इस साइड इसको हल करके बताता हूं, देख लो, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, ठीक है, देख लो, चलो वापस आओ। अब देखो तो सर मुझे यहां पर कोण पी ओ क्यू का मान पता चल सकता है क्या सर? बिल्कुल, कैसे करेंगे? तो P R Q, P R Q का मान सर हमें पता है कि 50 अंश है, उसका डबल कर देंगे तो मैंने दो का गुणा कर दिया तो ये हो जाएगा सर दो गुना पचास अंश, ठीक है। चलो तो कोण पी ओ क्यू बराबर सर हमें मिल जाएगा ये 100 अंश, बिल्कुल 100 अंश मिल चुका। तो इस कोण का मान, इस कोण का मान कितना होगा सर? ये होने वाला है 100 अंश। बिल्कुल मैंने यहां पर चित्र पर चिपका दिया कि कोण पी ओ क्यू का मान सर ये हो चुका 100 अंश। बोलो यहां तक की कहानी अच्छे से समझ में आ चुकी क्या? बिल्कुल सर हमें यहां तक की कहानी अच्छे से समझ में आ चुकी, ठीक है। चलो अब देखो यहां पर हमें निकालना है इस कोण का मान निकालना है। किस कोण का मान बच्चों? इस कोण का मान निकालना है। तो कैसे निकालेंगे? देखो अब इस कोण का मान हम कैसे निकालेंगे, देखो अब देखो यहां पर मैं एक मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन फिर से बोलने जा रहा हूं। देखो हमें पता है कि ये जो ओपी है और ये जो ओक्यू है, ओपी और ये जो ओक्यू है, ये दोनों क्या बच्चों वृत्त की त्रिज्या। भाई वृत्त की त्रिज्या क्या होती है? वृत्त की त्रिज्या क्या होती है कि वृत्त के केंद्र से परिधि के किसी भी बिंदु तक की दूरी। ये देखो ये बिंदु जो पी है वो वृत्त के परिधि पर स्थित है और ये जो क्यू है ये भी वृत्त के परिधि पर स्थित है। तो वृत्त के केंद्र से परिधि के किसी बिंदु तक की दूरी को हम क्या कहते हैं बच्चों? हम कहते हैं वृत्त की त्रिज्या। तो ओपी और ये ओक्यू दोनों क्या है? वृत्त की त्रिज्या है और त्रिज्या हमेशा बराबर होती है, ठीक है। यहां तक की कहानी सर अच्छे से क्लियर हो चुकी, ठीक है। अब आ जाओ, तो हम यहां पर लिखेंगे चित्र में, चित्र में करके लिखते हैं, चित्र में, चित्र में देखो मैं क्या बोलने जा रहा हूं कि ओपी बराबर होगा ओक्यू के, ओपी बराबर होगा ओक्यू के। क्यों बराबर होगा? क्योंकि ये दोनों वृत्त की त्रिज्या है, वृत्त की त्रिज्या है, वृत्त की त्रिज्या है। यहां पर रीजन को भाई मैंने चिपका दिया कि सर ये दोनों जो है वृत्त की त्रिज्या है और त्रिज्या हमेशा एक समान ही होती है। चलो अब यहां पर मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन देख लो, आ जाओ आ जाओ। देखो यहां पर केंद्र पर आपको एक यहां पर क्या दिखेगा, त्रिभुज दिखने वाला। चलो मैं इस त्रिभुज को दूसरे कलर से यहां पर इसको बना देता हूं। देखो यहां पर देखो ये आपको सर त्रिभुज दिखने वाला ओ पी क्यू, थोड़ा सा स्ट्रेट बनाता हूं, ये ओ पी क्यू आपको त्रिभुज दिख रहा है, सबको त्रिभुज दिख रहा होगा ओ पी क्यू। यहां पर हमने इस त्रिभुज में क्या बोल दिया है कि सर ये ओ पी भुजा है और ये ओ क्यू भुजा है, दोनों तो वृत्त की त्रिज्या है, और ये जो है ओ पी और ये ओ क्यू दोनों क्या है सर, ये त्रिभुज के दो भुजा है। क्या बच्चों, दो भुजा है। तो कक्षा नौवीं में आपने एक थ्योरम प्रूफ किया होगा क्या, कि किसी भी त्रिभुज में अगर दो भुजा बराबर है, किसी भी त्रिभुज के अगर भुजा बराबर है तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। मैंने क्या कहा बच्चों कि जो ओपी है और ये ओक्यू है दोनों वृत्त की भुजा है, तीन भुजा होती है, तो दोनों भुजा ये ओपी और ये ओक्यू दो भुजा बराबर हो चुके तो उनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं। तो ओपी भुजा के सम्मुख कोण, ये ओपी भुजा इसके सम्मुख कोण ये कोण हुआ, ये कोण हुआ, और ओक्यू भुजा के सम्मुख कोण ये कोण हुआ, यानी कि दोनों कोण बराबर होने वाले हैं। कैसे होंगे बच्चों, दोनों कोण बराबर होने वाले हैं। मुझे मात्र इस कोण का मान निकालना है, तो इस कोण का मान भी इतना ही आने वाला है, दोनों बराबर होंगे तो दोनों का कोण बराबर होने वाला है। बिल्कुल सर हमने यहां पर इसको समझ लिया। अब देखो अब हम इसको लिखेंगे कैसे, तो मैं क्या करूंगा, इस कोण को मान लूंगा एक्स, क्या करूंगा, इस कोण का मान लूंगा एक्स, और इस कोण का नाम क्या होगा, तो इसका नाम होगा ओ पी क्यू, ठीक है। चलो आ जाओ, माना माना कोण ओ पी क्यू बराबर ये सर हो जाएगा एक्स, क्या हो चुका, एक्स हो चुका, ठीक है सर। अब देखो यहां पर मैं क्या करूंगा, त्रिभुज ओ पी क्यू, मैं त्रिभुज ओ पी क्यू लूंगा और वहां पर त्रिभुजों का योग नियम लगाऊंगा, त्रिभुजों के कोणों का योग नियम लगाऊंगा। सर हमें एक बात अच्छे से पता है कि त्रिभुज में तीनों अंतः कोणों का योग 180 अंश होता है, तो मैं बात करने जा रहा हूं त्रिभुज ओ पी क्यू में, ओ पी क्यू में हमें पता है कि त्रिभुज में तीनों अंतः कोणों का जो योग होता है वो 180 अंश होता है। अब यहां पर आपको तीन कोण दिखेंगे। पहला कोण देखो, पहला कोण आपको जो दिया गया था P R P O Q, P हाँ एक सेकंड ना, क्या दिया था, पी आर क्यू दिया था ना, तो P O Q, P O Q इसका मान हमने निकाला हुआ है, पी ओ क्यू का मान। ये हमारा पहला कोण हुआ, ये दूसरा कोण हुआ और ये तीसरा कोण हुआ। तीनों कोण का हम नाम लिखेंगे कैसे, देखो पी ओ क्यू, ये हो चुका कोण पी ओ क्यू, आराम से समझना, एकदम बारीकी से समझना, ठीक है। तो पी ओ क्यू हो चुका, अब इस कोण का नाम क्या होगा सर, तो ये हो जाएगा ओ पी क्यू, ठीक है। तो कोण ये हो जाएगा ओ पी क्यू प्लस एक और कोण है, ये देखो एक और कोण है, तो O Q P, O Q P, ये हो जाएगा ओ क्यू पी बराबर त्रिभुज के तीनों अंतः कोणों का योग बच्चों ये होता है 180 अंश, कितना, 180 अंश। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी में अच्छे से समझ में आ चुकी है। अब देखो सर ये पी ओ क्यू, ये पी ओ क्यू का मान तो हमें पता है ना 100 अंश है, यहां पर हमने निकाला हुआ है कि कोण पी ओ क्यू, कोण पी ओ क्यू बराबर 100 अंश निकाला हुआ है, बिल्कुल चिपकाओ, 100 अंश मैंने यहां पर चिपका दिया, प्लस है तो प्लस। अब ओ पी क्यू बच्चों हमने यहां पर देखो कोण ओ पी क्यू को माना हुआ है एक्स, क्या माना हुआ है एक्स लिखेंगे, प्लस है तो प्लस। अब देखो यहां पर मैंने क्या कहा था कि ये भुजा और ये भुजा दोनों बराबर है, तो इनके सम्मुख कोण भी बराबर होते हैं, तो ये वाले कोण और ये वाले कोण भी बराबर होने वाला है। तो जबकि यहां पर कोण ओ पी क्यू का मान हमने एक्स माना है, तो इसका भी मान क्या आएगा, एक्स ही आने वाला है। बिल्कुल छापो, ये हो जाएगा एक्स बराबर, ये हो चुका सर एक सौ अस्सी अंश। चाहो तो आप यहां पर ब्रैकेट में रीजन को बता सकते हो कि क्या, कि कोण O P Q, O P Q बराबर ये हो जाएगा कोण, कोण O Q P, O Q P, बिल्कुल हमने रीजन में भी इसको दर्शा दिया सर। देखो अब देखो यहां पर एक सा और यहां पर भी एक सा है, दोनों जुड़ जाएंगे तो हमें क्या मिलेगा, तो हमें यहां पर मिलने वाला है, क्या मिलेगा देखो 100 को पहले मैंने लिखा 100 अंश लिखा, फिर 100 और 100 जुड़कर ये हो जाएगा दो एक सौ बराबर 180 अंश। हमें तो निकालना है एक सौ का मान, तो मैंने दो एक सौ को यहीं पर रखा, ये हो जाएगा 180। 100 को इधर पक्षांतर करेंगे तो प्लस वाला जाता है माइनस में सर, ये हो चुका है ऋण का 100 अंश, तो दो एक सौ बराबर दो, दो एक सौ बराबर देखो 180 में हम 100 को घटाएंगे तो सर हमें मिल जाएगा 80 अंश। हमें तो निकालना एक का मान, तो दो जो गुणा में एक के साथ वो जाएगा भाग में, तो एक सौ बराबर सर हमें मिल चुका 40 अंश। क्या मिल चुका सर? 40 अंश मिल चुका। और ये वाले कोण को हमने क्या माना था, हमने माना हुआ था एक सौ, और एक सौ का मान सर आ चुका है 40 अंश। हमें निकालना क्या था, कोण ओ पी क्यू, और ओ पी क्यू को हमने माना हुआ था एक सौ, यानी कि इस वाले कोण का मान क्या हो जाएगा बच्चों, 40 अंश हो जाएगा। अतः, अतः कोण O P Q, O P Q बराबर 40 अंश है। ये हो जाएगा हमारा फाइनल आंसर, जो कि आपको 4 में से 4 अंक दिलाने वाली है। अगर बच्चों आपने इस चित्र को अच्छे से समझ लिया है तो बाकी तो कैलकुलेशन आप इजीली कर ही लोगे। इस चित्र में ही मेन खेल है, इस चित्र को आपको अच्छे से समझने की जरूरत है, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इस क्वेश्चन को अच्छे से आपको समझा दिया। फिर भी कोई भी अगर डाउट होता है बिल-, बिल्कुल कमेंट करके पूछ लेना है, बिल्कुल कमेंट करके पूछ लेना। आ जाओ, चलिए अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर देख लो क्या पूछा गया। दो दो बार, दो दो बार पूछा गया है, 17 में पूछ लिया गया था, फिर 22 में पूछ लिया गया है, मन नहीं भरेगा तो इस बार 23 में भी पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। 10 स्टार, 10 स्टार लगा कर रखो, 10 स्टार। आ जाओ, क्या पूछा गया, क्या निकालना है, आ जाओ एक बार पढ़ते हैं। देखो एक वृत्त है जिसकी त्रिज्या हमें दे दी गई सर 20 सेंटीमीटर है, दो बराबर और समांतर जीवाओं के बीच की दूरी भी दे दी गई है कि 24 सेंटीमीटर है, तो हमें जीवा की लंबाई को ज्ञात करना है। इतना इजी क्वेश्चन पूछते हैं, इतना इजी क्वेश्चन ना, चलो आ जाओ, कुछ भी दम नहीं है इसमें। सबसे पहले यहां पर लिखो हल, हल लिखा। अब देखो, अब इस क्वेश्चन को हम बनाएंगे कैसे, देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, चित्र बनाएंगे, सर्कल बनाएंगे। देखो मैंने यहां पर एक वृत्त बना दिया सर, बड़ा बड़ा सा मैंने यहां पर एक वृत्त बना दिया। ये है हमारा वृत्त का केंद्र। क्या बच्चों, वृत्त का केंद्र जिसे हम ओ से रिप्रेजेंट करते हैं, बिल्कुल सर, ठीक है। चलो क्या बोला था कि एक वृत्त की त्रिज्या 20 सेंटीमीटर है, यहां पर त्रिज्या 20 सेंटीमीटर हमने लिया कर एक वृत्त खींच दिया। वैसे 20 सेंटीमीटर की त्रिज्या ले नहीं सकते क्योंकि बहुत बड़ा सर्कल बन जाएगा, तो मान लेना है कि यहां पर वृत्त की जो त्रिज्या है वो 20 सेंटीमीटर है, बिल्कुल सर। दो बराबर और समांतर जीवाओं के बीच की दूरी 24 सेंटीमीटर है, यानी कि दो जीवा लेंगे और दोनों के जो बीच की दूरी है वो कितना बच्चों, 20 सेंटीमीटर है। तो यहां पर मैं एक जीवा लेने जा रहा हूं, ये ए और बी, ए और बी मैंने दो बिंदु लिया, तो एक जीवा देखो आ जाओ, ये एक जीवा हुआ, ए बी हुआ, ठीक है। दूसरा जीवा मैं यहां पर नीचे मिलूंगा, इसी के समांतर लेने बोलेंगे ना, आ जाओ। देखो यहां पर मैं दूसरा जीवा ले रहा हूं, ये सी हुआ सर और ये हमारा हुआ डी। देखो सी और डी को मिलाने वाली रेखाखंड को हम क्या कहेंगे बच्चों, जीवा कहेंगे। तो क्या बोला गया था, दो जीवा लेना और दोनों क्या है, समांतर है और बराबर है। दोनों क्या बच्चों, समांतर है और बराबर है, ठीक है। और दोनों के बीच की दूरी भी हमें दे दी गई है, दोनों की जो बीच की दूरी है बच्चों वो क्या है, 24 सेंटीमीटर। देखो तो यहां पर हम एक लाइन बनाएंगे, ये दोनों के बीच की दूरी कितना बच्चों, 20 सेंटीमीटर। बिल्कुल सर यहां पर यहां तक की कहानी हमें अच्छे से समझ में आ चुकी है। चलो चलो इस वाले पॉइंट को मैंने नाम दिया एम और इस वाले पॉइंट को मैंने नाम दिया एन। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी अच्छे से क्लियर है, ठीक है। अब देखो हमें निकालना क्या है, जीवा की लंबाई भी निकालना है और दोनों जो जीवा है बराबर है, तो किसी एक जीवा का मान हमें निकाल लेना है, किसी एक जीवा को हमें निकाल लेना है, ठीक है बच्चों। देखो अब देखो यहां पर एक बात समझना, यह था हमारा वृत्त का केंद्र, यह था हमारा क्या था बच्चों, वृत्त का केंद्र है। और यहां पर देखो ये वृत्त का केंद्र हुआ, तो मैंने क्या किया, वृत्त के केंद्र पर ये जो जीवा दिख रहा दोनों तरफ, ऊपर और नीचे दोनों तरफ मैंने क्या किया, एक अभिलंब लिया। ये आपको सीधी लाइन दिख रही है ना, तो मैंने क्या किया, एक अभिलंब लिया। और याद कीजिए मैंने आपको फर्स्ट पार्ट में क्या समझाया था कि वृत्त के केंद्र से अगर हम जीवा पर अभिलंब डालते हैं तो वो क्या करता है, जीवा को समद्विभाजित करते हैं। क्या करते हैं बच्चों, समद्विभाजित करते हैं। यानी कि ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट दोनों बराबर होंगे, ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट ये दोनों बराबर होंगे। मैंने आपको पहले ही क्लास में बता दिया था कि वृत्त के केंद्र से अगर हम किसी जीवा पर अभिलंब डालते हैं तो वह जीवा को समद्विभाजित करते हैं दो बराबर भागों में। सर ये बात थी, बिल्कुल यहां तक की कहानी सर हमें समझ में आ चुकी है, ठीक है। चलो देखो, अब देखो यहां पर अगर मैं यहां पर त्रिज्या बनाऊं तो त्रिज्या कैसे बनाऊंगा, तो त्रिज्या क्या होती है बच्चों कि वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र से परिधि के किसी बिंदु तक की दूरी को हम क्या कहते हैं बच्चों, वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। और वृत्त की त्रिज्या हमें दे दी गई बच्चों 20 सेंटीमीटर। क्या दे दी गई है, 20 सेंटीमीटर दे दी गई। बिल्कुल सर यहां तक की भी कहानी हमें समझ में आ चुकी है। चलो फिर क्या बोला था, दो बराबर और समांतर जीवाओं के बीच की दूरी 24 सेंटीमीटर है। हमने दो जीवा लिए हुए, ये ए बी और ये सी डी, दो जीवा हो चुके हैं, दोनों के बीच की जो दूरी है वो 24 सेंटीमीटर है। तो ओ से लेकर एम तक की दूरी, ओ से पूरी दो दूरी है वो तो बच्चों क्या है 24 सेंटीमीटर है, तो आधा आधा बढ़ जाएगा। ओ से लेकर एम तक की दूरी ये सर होने वाला 12 सेंटीमीटर और ऊपर भी 12 सेंटीमीटर ही होने वाला है। अगर दोनों को जोड़ देंगे तो टोटल जो डिस्टेंस है, जो दूरी है सर वो हो जाएगा 24 सेंटीमीटर। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। देखो अब हम करेंगे क्या, देखो हम करेंगे क्या, पहले इसको समझ लेते हैं। देखो हमें ये पूरी दूरी निकालना है, सी से लेकर डी तक की दूरी निकालना है, एक जीवा की हमें लंबाई को ज्ञात करना है, ठीक है। एक ही जीवा की लंबाई ज्ञात करेंगे क्योंकि दोनों जीवा तो बराबर है ना, एक का निकाल लिए तो दूसरा भी उसके बराबर आएगा। तो मैं क्या करूंगा, मुझे सी से लेकर डी तक की दूरी को निकालना है। तो देखो बच्चों अगर मुझे C से लेकर M तक की दूरी पता चल जाए तो मुझे C से लेकर D तक की दूरी पता चल जाएगी। क्यों? क्योंकि बच्चों C से लेकर M तक की दूरी और यहां पर M से लेकर D तक की दूरी दोनों क्या बराबर है, तो उसको डबल कर दूंगा। C से लेकर M तक की दूरी को अगर मैं डबल कर दूंगा तो मुझे C से लेकर D तक की दूरी पता चल जाएगी। अब मुझे निकालना, मेरा जो फोकस रहेगा वो पूरा का पूरा इस पर रहेगा कि सर मुझे C से लेकर M तक की दूरी को निकालना है, C से लेकर M तक की दूरी को निकालना है, बिल्कुल निकाल देंगे। देखो अब यहां पर ना आपको एक त्रिभुज दिख रहा होगा, समकोण त्रिभुज दिख रहा होगा, देख लो यहां पर आपको एक समकोण त्रिभुज दिखने वाला है OMC, ये देख लो OMC आपको एक समकोण त्रिभुज दिखने वाला होगा, जहां पर ये कोण क्या है, कोण M जो है वो 90 अंश का है, समकोण है, ठीक है बच्चों। तो यहीं पर हम बात करने वाले हैं, बिल्कुल यहां तक कि सर कहानी अच्छे से क्लियर समझ में आ चुकी है। अगर ये समझ में आ गया तो आपका 50% आपका काम हो चुका, बिल्कुल अभी हमने काम शुरुआत भी नहीं किया है और आपका 50% काम हो चुका पहले से, ठीक है। अब लिखेंगे कैसे, देखो अब लिखेंगे कैसे, अब यहां पर मैं क्या करूंगा, पहले तो मैं यहां पर ना एम एन बराबर, देखो मैं क्या लिख रहा हूं, एम एन बराबर, एम एन को हमने दो बराबर भागों में बांटा था, क्या क्या बांटा बच्चों, ओ एन प्लस का ये हो जाएगा sir O M, O M, देखो तो एम एन बराबर, देखो एम एन यानी कि टोटल जो डिस्टेंस है दोनों जीवा के जो बीच की दूरी है सर वो 24 सेंटीमीटर है, और देखो ओ एन और ये ओ एम दोनों क्या बराबर है, तो मैं ओ एन की जगह सर मैं यहां पर चिपका सकता हूं ओ एम प्लस का ये हो जाएगा ओ एम, देखो ये हो जाएगा 24 बराबर, दोनों को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा 2 गुना ओ एम, ठीक है, दोनों को जोड़ दिए तो दो एम हो चुका, दो ओ एम हो चुका, हमें निकालना है सर ओ एम का मान, तो दो जो गुणा में है वो 24 के जाएगा भाग में, तो यहाँ पर हमें मिल चुका ओ एम बराबर 12 सेंटीमीटर मिल चुका, जो कि मैंने आपको चित्र पर पहले बता दिया था कि सर ओ से लेकर एम तक की दूरी ये 12 सेंटीमीटर है, और हमने यहाँ पर गणितीय रूप में इसको भी निकाल भी लिया, ठीक है। चलो आ जाओ, अब आगे इसको कैसे सॉल्व करेंगे, आ जाओ, बिल्कुल आ जाओ, कुछ भी दम नहीं इसमें। देखो तो सर ओ से लेकर एम तक की दूरी पता है और ओ से लेकर सी तक की भी दूरी पता है, तो मैं क्या करूंगा, एक समकोण त्रिभुज ले रहा हूं, यहां पर चलो C M O, C M O, ठीक है, मैं त्रिभुज ले रहा हूं सी एम ओ में मैं पाइथागोरस प्रमेय लगाने वाला हूं। और पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है बच्चों, पाइथागोरस प्रमेय हमेशा पहली बात तो याद रखना है कि समकोण त्रिभुज पर लगता है। यह है हमारा समकोण त्रिभुज। अब यहां पर क्या होगा कि कर्ण का वर्ग जो होता है वो आधार के वर्ग और लंब के वर्ग के बराबर होता है। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी क्लियर है। तो कर्ण का वर्ग यानी कि ये हो जाएगा ओसी का वर्ग बराबर, ठीक है, फिर आता है आधार का वर्ग, आधार यानी कि सीएम, ये हो जाएगा सीएम का वर्ग प्लस है तो प्लस, फिर ये हो जाएगा ओ एम का वर्ग, मतलब कि लंब का वर्ग है, ये हमारा लंब था ओ एम का वर्ग है। चलो सबका मान चिपकाते हुए चलते हैं। ये ओ सी यानी कि वृत्त की त्रिज्या क्या सर, ये है 20, तो 20 की घात 2 हो जाएगा बराबर सीएम, तो सीएम का ही तो मान निकालना है, तो सीएम का वर्ग प्लस है तो प्लस ओ एम, ओ से लेकर एम तक की दूरी ये क्या है सर, ये 12 है, 12 का घात 2 हो जाएगा, ठीक है। चलो तो 20 का हम अगर स्क्वायर निकालेंगे, वर्ग निकालेंगे, तो 20 का गुणा 20 से ही करेंगे दो बार, 20 का गुणा 2 से नहीं करेंगे, 20 का गुणा 20 से करेंगे तो हमें मिलेगा 400।
बराबर ये हो जाएगा सर सी एम का वर्ग धन 12 का वर्ग करेंगे तो हमें मिल जाएगा, ये मिल चुका 144, ठीक है। तो मुझे निकालना सी एम का मान, मैंने सी एम स्क्वायर को यहीं पर रखा, 400 को यहां पर लिखा, अब 144 जो कि धन में था वो इधर आकर माइनस में चेंज हो चुका है, तो मुझे निकालना सी एम स्क्वायर का मान, तो बराबर 400 में जब हम 144 को घटाएंगे बच्चों तो मिलेगा हमें 256। कितना मिला? 256 मिला। चलो तो सी एम का वर्ग बराबर देखो अब यहां पर क्या मिलेगा, तो 256 कौन सी संख्या का वर्ग होता है सर? ये 16 का वर्ग होता है। किसका वर्ग होता है बच्चों? 16 का वर्ग होता है। हमें मात्र सी एम का मान निकालना, ना कि सी एम स्क्वायर का। तो यहां पर ये वर्ग एक्स्ट्रा में क्या कर रहा है, जब भी ऐसी कंडीशन आती है कि आपको हटाना है वर्ग को, तो आप दोनों पक्षों में बिल्कुल वर्गमूल ले लो, दोनों पक्षों में वर्गमूल लेंगे तो होगा क्या, यहां पर वर्गमूल आएगा और ऑलरेडी यहां पर वर्ग बैठा हुआ है। तो मैं आपको लाख बार बता चुका हूं कि वर्गमूल और वर्ग, वर्गमूल और वर्ग दोनों एक दूसरे के जानी दुश्मन होते हैं, कट्टर दुश्मन होते हैं, दोनों एक दूसरे को कैंसिल, दोनों एक दूसरे को मारपीट कर खत्म कर डालते हैं। तो डायरेक्टली हमें यहां पर मिलता है सी एम बराबर, यहां पर भी वर्गमूल लगेगा और यहां पर पहले से वर्ग बैठा हुआ दोनों कैंसिल होगा, तो सी एम बराबर हमें मिल चुका 16। अब ये किसमें आएगा सर? सेंटीमीटर में आएगा। किसमें? क्योंकि बाकी जो मान है वो भी सेंटीमीटर में दिया था, तो ये भी मान हो जाएगा सर सेंटीमीटर में। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी क्लियर है। तो सी से लेकर एम तक की दूरी हमें पता चल चुकी है, हमें टोटल, टोटल सी से लेकर डी तक की दूरी निकालना है, यानी कि जीवा की लंबाई को ज्ञात करें। क्या दिक्कत है? आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अतः जीवा की लंबाई, ठीक है, चलो, अतः जीवा की लंबाई, अतः जीवा की लंबाई, किसी एक जीवा की लंबाई को हम ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। चलो लंबाई, तो ये हो जाएगा सी डी बराबर, मैं सी एम का क्या कर दूंगा, डबल कर दूंगा। सी एम का क्या कर दूंगा बच्चों, डबल कर दूंगा, तो दो गुना ये हो जाएगा सी एम। तो सी डी बराबर सी एम का मान था हमारे पास 16, तो 16 का मैं अगर डबल कर दूंगा तो सर मुझे मिल चुका 32 सेंटीमीटर। ये मेरा होने वाला फाइनल आंसर। अतः जो वृत्त लिया गया था उस वृत्त में हमने दो, दो जो जीवा लिए थे उन जीवाओं की जो लंबाई है वो 32 सेंटीमीटर है। कितना बच्चों? 32 सेंटीमीटर है। ये हमारा हो चुका फाइनल आंसर। बस एक पेज में आप इसको सॉल्व कर सकते हो। पूरा 50% जो काम होता है ना वो आपका इस चित्र पर रहता है। चित्र को आपने अच्छे से समझ लिया तो ये आपके लिए तो हलवा हो जाएगा, हलवा हो जाएगा। इतना इजी क्वेश्चन है, कैलकुलेशन वगैरह तो आपको अच्छे से आता है, ठीक है। चलो इस क्वेश्चन को भी हमने कंप्लीट कर लिया। टेन स्टार, टेन स्टार देख रखना, आने के चांसेस बनते हैं। अब बढ़ना चाहेंगे अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, और ये रहा आपका अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, और ये इस अध्याय का, इस वीडियो का सभी प्रकार से लास्ट क्वेश्चन होने वाला है। चलिए अब इस क्वेश्चन को मैं आपको पहले पढ़कर बताता हूं।
यदि PAB वृत्त की छेदक रेखा हो जो वृत्त को A और B पर प्रतिच्छेद करती है और PT एक स्पर्श रेखाखंड हो तो सिद्ध कीजिए कि PA into PB बराबर PT square. ये बच्चों में प्रूफ करके दिखाना है। और ये पूछा कब गया है? 2019 सेट ABC तीनों सेट में पूछा गया था, 4 नंबर के लिए पूछा गया था। 10 स्टार, 10 स्टार लगा कर रखना है, बिल्कुल आपके एग्जाम में पूछे जाने के चांसेस बनते हैं। चलो मैं प्रश्न को एक बार और पढ़ूंगा और साथ ही साथ हम चित्र बनाते हुए यहां पर चलेंगे। बिल्कुल देख लो, आ जाओ, देख लो, देखिए क्या बोला था कि PAB वृत्त की छेदक रेखा है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहां पर बनाएंगे एक वृत्त। देखो बच्चों मैंने क्या किया, एक वृत्त बना लिया और ये होता है हमारा वृत्त का केंद्र। केंद्र को हम O से रिप्रेजेंट करते हैं। अब यहां पर हम रेखा बनाने वाले हैं, एक रेखा बनाएंगे जो इस वृत्त को दो बिंदुओं यानी कि A और B को प्रतिच्छेद कर रही है। यहां पर यह बिंदु A हुआ और यह बिंदु B हुआ, ठीक है। अब देखो यहां पर मैं एक बिंदु ले रहा हूं P। अब देखो यहां पर देखो, अब इस बात को समझना है। क्वेश्चन में बोला गया था कि PAB वृत्त की छेदक रेखा। अब यहां पर आपको चित्र में भी दिखेगा कि PAB जो है वो वृत्त की छेदक रेखा है जो कि वृत्त को बिंदु A और ये बिंदु B पर प्रतिच्छेद कर रही है। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी में समझ में आ चुके हैं, ठीक है। चलो अब आगे की कहानी। फिर क्या बोला है कि और पीटी एक स्पर्श रेखाखंड है। पीटी क्या बच्चों, एक स्पर्श रेखाखंड है। अब हमें यहां पर एक स्पर्श रेखाखंड बनाना है। देखो मैं यहां पर एक स्पर्श रेखाखंड बनाने जा रहा हूं। ये मैंने क्या किया है, एक स्पर्श रेखाखंड बना दिया। चलो इसको हमने नाम दिया टी। क्या नाम दिया बच्चों, हमने इसको नाम दे दिया टी। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी अच्छे से समझ में आ चुकी है कि पीटी क्या है, एक, एक क्या स्पर्श रेखा खंड है, यानी कि पी से लेकर टी तक जो आपने रेखा खंड ली हुआ है। अब यहां पर देखो ये पीटी जो है वो इस वृत्त के एक बिंदु, एक बिंदु को टच करते हुए जा रही है, टी को जा रही है। तो पीटी क्या हो चुका, आपका स्पर्श रेखा खंड हो चुका। बिल्कुल सर यहां तक कहानी में समझ में आ चुकी है। अब सर हम इसका आंसर कैसे दें कि हमें पूरा में पूरा नंबर मिले, ठीक है। चलो अब मैं आपको इसका लिखने का फॉर्मेट बताता हूं। देखो देखो आपका पूरा जो खेल होता है ना वो आपके चित्र पर ही होता है। अगर आपने चित्र को अच्छे से बना लिया, समझ लिया, तो आपका 50% काम हो चुका है। बिल्कुल सर देखो अब हम लिखेंगे कैसे इसको, तो मैं लिखूंगा कैसे, जो दिया गया है ना उसी बात को हम यहां पर लिखते हुए चलेंगे। देखो दिया है, क्या दिया बच्चों, हमें दिया हुआ है कि PAB, PAB एक छेदक रेखा है, एक छेदक रेखा है, एक छेदक रेखा है जो, जो वृत्त को, जो वृत्त को बिंदु ए और बिंदु बी पर प्रतिच्छेद करती है। जो वृत्त को बिंदु ए, ठीक है आ जाओ, बिंदु बिंदु ए और बिंदु बी पर, बिंदु ए और बिंदु बी पर प्रतिच्छेद करती है, बिल्कुल प्रतिच्छेद करती है, ये हमें दिया गया था, बिल्कुल बच्चों प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, चलो प्रतिच्छेद करती है। फिर एक चीज और दिया गया था कि पीटी एक स्पर्श रेखाखंड है, पीटी क्या है बच्चों, एक स्पर्श रेखाखंड है, तथा पीटी एक स्पर्श रेखाखंड है, इस बात को हम भी यहां पर लिखना चाहेंगे, तथा पीटी, तथा पीटी एक स्पर्श रेखाखंड है, जो हमें दिया गया था उसको हमने अच्छे से लिख लिया, स्पर्श रेखाखंड है, बिल्कुल रेखा खंड है, यहाँ पर आपको अच्छे से साफ साफ लिख देना है, जगह नहीं मुझे मिला है तो मैं थोड़ा सा ऐसा लिख दिया, बिल्कुल आपको साफ साफ अक्षरों में हैंड राइटिंग बनाकर लिख देना, बिल्कुल सर। तो अभी तक हमने क्या किया, चित्र बनाया और साथ ही साथ जो जो हमें दिया गया था उसको हमने यहाँ पर अच्छे तरीके से लिख लिया। अब देखो मैं यहां पर कुछ रचनाएं करने जा रहा हूं, क्या रचनाएं करने जा रहा हूं इस बात को समझना। अब बच्चों मैं आप लोगों से ये बात पूछता हूं कि मुझे यहां पर त्रिज्या निकालना, और त्रिज्या क्या होता है, त्रिज्या क्या होता है कि वृत्त के केंद्र से, वृत्त के केंद्र से वृत्त के परिधि के किसी बिंदु की दूरी को हम क्या कहते हैं बच्चों, वृत्त की त्रिज्या कहते हैं। अब ये देखो ये वृत्त का केंद्र है। अब देखो मैं वृत्त के भी यहां पर बिंदु लिया हुआ था, टी लिया था, बिंदु क्या लिया हूं वृत्त के परिधि पर, बिंदु टी लिया हुआ, तो वृत्त के केंद्र से मैं इस बिंदु टी की दूरी निकालूंगा तो यही हमारा क्या कहलाता है, त्रिज्या कहलाता है। क्या होता है बच्चों, त्रिज्या होता है, बिल्कुल सर मैं त्रिज्या को समझ लिया। उसी प्रकार से देखो ये वृत्त का केंद्र है और वृत्त के केंद्र से अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं बिंदु ए तक की दूरी, ये भी क्या कहलाने वाली है, त्रिज्या ही कहलाने वाली है। और त्रिज्या सभी जगह एक समान होती है। अगर ओ से लेकर ए तक की दूरी 3 सेंटीमीटर होगी तो ओ से लेकर टी तक की दूरी भी 3 सेंटीमीटर ही होने वाली, क्योंकि त्रिज्या हमेशा एक समान होती है, ठीक है, बराबर होती है। बिल्कुल सर मैं इसको समझ लिया। देखो मैं एक, एक रचना करने जा रहा था। देखो सबसे पहली बात यहां पर एक बात समझो कि ये ए बी, ए और बी ये क्या है बच्चों, एक जीवा है। क्या है, जीवा। जीवा के बारे में हमने पढ़ा हुआ है। जीवा क्या होते हैं कि किसी वृत्त पर हम क्या करते हैं, परिधि पर दो बिंदु लेते हैं और उन दोनों परिधि को जो मिलाते हैं तो हमें एक रेखाखंड प्राप्त होती है। ये जो आपको रेखाखंड दिख रहा है ना, यही क्या है बच्चों, हमारा एक जीवा है। क्या है, जीवा है। तो मैं क्या करूंगा, वृत्त के केंद्र से इस जीवा पर मैं अभिलंब डालने वाला हूं। मैं क्या कर रहा हूं, इस बात को नोटिस करना। वृत्त के केंद्र से हम जीवा ए बी पर एक अभिलंब डालने जा रहे हैं। और याद कीजिए मैंने आपको पार्ट वन में क्या पढ़ाया हुआ है, क्या पढ़ाया हुआ है, जब हम, जब हम वृत्त के केंद्र से किसी जीवा पर अभिलंब डालते हैं तो क्या होते हैं, जीवा को समद्विभाजित कर देते हैं। क्या करते हैं बच्चों, वो जो अभिलंब होते हैं वो जीवा को समद्विभाजित करते हैं, दो बराबर भागों में बांट देते हैं। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। चलो चलो इसको मैंने नाम दिया, इसको मैंने जो अभिलंब हमने डाला हुआ है इसको मैंने नाम दिया ओ एम नाम दिया, ठीक है, ओ एम हमने नाम दे दिया, ठीक है। तो देखो हमने क्या किया है, यहां पर रचना किए हुए, देखो रचना, रचना, ठीक है, अच्छे से लिखूंगे रचना। मैं यहां पर एक और रचना करने जा रहा हूं, क्या करूंगा देखो, मैं ओपी को मिलाने जा रहा हूं, मैंने ओपी को मिला दिया, किसको मिला दिया, ओपी को मिलाया। तो इस बात को हम लिखेंगे यहां पर ओपी को मिलाया, बिल्कुल चिपका दो यहां पर ओपी को मिलाया, ठीक है। चलो हर एक चीजों को एकदम नोट करते हुए चलना, बारीकी से समझते हुए चलना है, टाइम भले लग जाए कोई दिक्कत नहीं, टाइम लग जाए, लेकिन हम इसको समझेंगे अच्छे से। देखो हमने क्या किया, ओपी को मिलाया, साथ में एक और रचना की है कि हमने क्या किया है, ये जो आपको जीवा दिख रहा था एबी, इस पर हमने एक अभिलंब लिया हुआ ओएम। तो हमने क्या किया, ओएम अभिलंब लिए है, कहां पर लिए है, हमने जीवा एबी पर लिया। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। और मैं आपको बार बार बताता हूं कि जब हम वृत्त के केंद्र से जीवा पर अभिलंब डालते हैं तो जीवा दो बराबर भागों में बढ़ जाते हैं, समद्विभाजित होते हैं। तो ये वाला भाग और ये वाला भाग दोनों क्या होंगे बच्चों, दोनों बराबर होने वाले हैं। तो ए से लेकर एम तक की दूरी और एम से लेकर बी तक की दूरी दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर होंगे, समद्विभाजित करना ये जो अभिलंब है, ठीक है सर। यहां तक की कहानी हमें समझ में आ चुकी है। अब देखो, अब हमें जो सिद्ध करना है उस बात को हम यहां पर लिखेंगे। देखो सिद्ध करना है, ठीक है, नेक्स्ट स्टेप में क्या करेंगे, सिद्ध करना है उस बात को हम यहां पर लिखेंगे, सिद्ध करना है बिल्कुल। चलो बताओ बच्चों क्या सिद्ध करना है, तो P A into P B बराबर पी टी स्क्वायर। तो P A into P B बराबर हमें सिद्ध करना है पी टी स्क्वायर। तो इस केस में मैं क्या करूंगा, लेफ्ट हैंड साइड को लेकर सॉल्व करूंगा और राइट हैंड साइड ला दूंगा। देखो तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं, left hand side equal to left hand side हमारा क्या, देखो लेफ्ट हैंड साइड था हमारा sir P A into P B, P A into P B बराबर, ठीक है। तो पी ए का मान क्या रखे, पी ए का मान देखो, अब मुद्दा यह सर कि पी ए और पी बी का मान क्या चिपका, देखो तो यहां पर आओ और चित्र में और देखो, देखो बच्चों क्या चीज, देखो आ जाओ, देखो जब हम अभिलंब डालते हैं, मैंने क्या किया है, ये जीवा जो ए बी था इस पर अभिलंब डाला है, तो यहां पर 90 अंश का कोण बनेगा, यहां पर भी 90 अंश का कोण बनने वाला है। देखो मुझे निकालना है पी ए का मान निकालना है, ठीक है बच्चों, पी ए का मान निकालना है, फिलहाल हम पी ए का मान निकालना है। देखो पी से लेकर ए तक की दूरी निकालना है, तो मुझे पी से लेकर ए तक की दूरी निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, पी से लेकर एम तक की दूरी में ए से लेकर एम तक की दूरी को घटा दूंगा। मैं क्या करने जा रहा हूं, पी ए की जगह, पी ए की जगह मैं पी से लेकर एम तक की दूरी, पी से लेकर एम तक की दूरी में मैं ए से लेकर एम तक की दूरी को घटा दूंगा, ए से लेकर एम तक की दूरी को मैंने घटा दिया। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी क्लियर है, ठीक है, आ जाओ। फिर गुणा का चिन्ह तो गुणा का चिन्ह लगाओ। अब हमें निकालना है P से लेकर B तक की दूरी निकालना है, तो मैं क्या करूंगा, P से लेकर M तक की दूरी और M से लेकर B तक की दूरी दोनों को जोड़ दूंगा, तो टोटल जो दूरी है वो मुझे पता चल जाएगी। तो PB की जगह हम क्या लिख सकते हैं, PM plus ये हो जाएगा MB, PM plus ये हो चुका सर MB हो चुका, ठीक है, बिल्कुल यहां तक की कहानी अच्छे से समझ में आ चुकी।
अब मैंने आपको क्या बताया था कि जब हम यहां पर जीवा में, जीवा पर क्या किया, अभिलंब डाले, केंद्र से अभिलंब डाले हैं, तो जो जीवा होती है वो दो बराबर भागों में बढ़ जाती है, यानी कि ए से लेकर एम और एम से लेकर बी दोनों क्या होंगे बच्चों, बराबर होंगे। ए एम बराबर होगा एम बी। तो मैं नेक्स्ट लाइन में क्या करूंगा, एम बी की जगह चिपका दूंगा ए एम, क्योंकि दोनों बराबर, बिल्कुल चिपका दो, ये हो जाएगा बराबर। फिर ये हो जाएगा पी एम माइनस का ए एम, फिर ब्रैकेट लगाया मैंने, फिर इंटू, फिर था पी एम। अब देखो प्लस है, देखो प्लस लगाया एम बी, तो एम बी की जगह मैं आपको बार बार बोल रहा हूं कि ये ए एम और ये एम बी दोनों क्या होंगे बच्चों, बराबर होने वाले हैं। तो एम बी की जगह मैंने यहां पर चिपका दिया ए एम। यहां पर आप चाहो तो रीजन में दर्शा सकते हो कि चूंकि, चूंकि ये हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ए एम बराबर, ए एम बराबर सर ये हो जाएगा बी एम, बिल्कुल सर बी एम हो चुका, ठीक है। अब देखो, अब यहां पर एक बात नोटिस करना है, देखो यहां पर a minus B into A plus B का फॉर्मूला लगने वाला है, किसका, a minus B into A plus B का फॉर्मूला यहां पर लगने वाला है। देखो मैं यहां पर इसको पहले लिख देता हूं, ए माइनस बी फिर इंटू होता है, फिर होता है सर ए प्लस बी, इसका फॉर्मूला क्या होता है सर, ये होता है ए स्क्वायर माइनस का B square, A square minus का बी स्क्वायर होता है। अब देखो यहां पर ए की वैल्यू पी एम है, माइनस है तो यहां पर भी माइनस है, बी की वैल्यू यहां पर ए एम है, फिर यहां पर इंटू है तो यहां पर भी इंटू है, ए की वैल्यू हम बोल रहे हैं कि पी एम रखो, प्लस है तो प्लस, अब बी की वैल्यू क्या है सर, ए एम है, तो इसका विस्तारित रूप ये होता है। तो मैं क्या करूंगा, इसको भी इसी फॉर्म पर लिखने की कोशिश करूंगा, ए की जगह मैं रखूंगा पी एम को और बी की जगह हम रखेंगे ए एम को। तो पहले क्या ए स्क्वायर और ए की जगह मैं बोल रहा हूं कि पी एम को चिपकाओ, चिपका देंगे, आ जाओ देख लो, आ जाओ आ जाओ, तो बराबर देखो मैं क्या बोल रहा हूं कि ए की जगह, इस ए की जगह ए स्क्वायर है ना, तो ए की जगह चिपकाना है पी एम को, तो ये हो जाएगा स्क्वायर में था तो पी एम स्क्वायर हो जाएगा, माइनस है तो माइनस, फिर क्या था बी स्क्वायर, बी की जगह ए एम, तो ये हो जाएगा ए एम का स्क्वायर हो जाएगा। बिल्कुल तो यहां तक कहानी हमें समझ में आ चुकी। अब क्या करें, देखो अब मुझे पी एम स्क्वायर और ए एम स्क्वायर का मान निकालना है, किसका किसका, पी एम स्क्वायर और मुझे ए एम स्क्वायर का मान निकालना है। कैसे निकालेंगे देखो, तो वापस आओ अपने चित्र पर और देखो आपको यहां पर एक त्रिभुज दिखने वाला है, समकोण त्रिभुज मैं आपको पहले बनाकर दिखाता हूं। देखो यहां पर, देखो यहां पर आपको एक समकोण त्रिभुज दिखने वाला है पी एम ओ। देखो मैं इसको दूसरे कलर से बना देता हूं, ठीक है, आ जाओ, पी एम और ये ओ, आपको एक समकोण त्रिभुज दिखने वाला है। सर ये समकोण त्रिभुज आपने इसको कैसे कह दिया, देखो यहां पर मैंने जीवा ए बी पर क्या डाला हुआ था, अभिलंब डाला हुआ था, तो अभिलंब डालते हैं तो ये 90 अंश का कोण बनता है, 90 अंश का कोण बन गया मतलब कि क्या हो गया, समकोण ही हो गया ना, समकोण ही हो गया। अब 90 अंश के सामने वाली भुजा ये कौन सी दिख रहा है आपको, ओपी दिख रहा है। ओपी क्या होगा बच्चों, आपका हो जाएगा कर्ण। तो पाइथागोरस प्रमेय मैं यहां पर यूज करने वाला हूं, कहां पर, त्रिभुज, त्रिभुज पी एम ओ में पाइथागोरस प्रमेय का हम यूज करने वाले हैं। क्या होता है बच्चों, ये होता है कर्ण का वर्ग बराबर आधार का वर्ग धन लंब का वर्ग होता है, ठीक है। चलो तो कर्ण यहां पर तो वो हो सर ओपी, तो ये हो जाएगा ओपी का वर्ग बराबर, फिर होता है आधार, चलो मैंने मान लिया इसको आधार मान लिया, ओ एम ये हो जाएगा स्क्वायर, ठीक है, आधार का वर्ग प्लस है तो प्लस, फिर आता है लंब का वर्ग, चलो लंब सर ये हो जाएगा पीएम का वर्ग, क्या हो चुका पीएम का वर्ग हो चुका। मुझे निकालना था पीएम स्क्वायर का मान निकालना था, तो मैं क्या करूंगा पीएम स्क्वायर को मैंने यहीं पर रखा, ठीक है, ये ओपी स्क्वायर को भी मैंने यहीं पर रखा, इसको मैं इस साइड पक्षांतर कर दूंगा तो ये हो जाएगा माइनस का ओ एम स्क्वायर हो जाएगा। तो मैं पीएम स्क्वायर की जगह ये पूरा मान चिपका सकता हूँ, कैसे? बिल्कुल चिपका सकता हूँ, चिपका दो, देरी क्या बात है। तो पीएम स्क्वायर की जगह मैं क्या रखने वाला हूं ओपी का वर्ग, ओपी था ना, हाँ ओपी का वर्ग माइनस है तो माइनस, फिर क्या था ओएम का वर्ग है, ओएम का वर्ग, फिर देखो यहां पर माइनस का तो माइनस, ठीक है, फिर ब्रैकेट लगाएंगे, ठीक, उसके बाद देखो, ठीक है, इसको हमने रफ में समझ लिया। अब अब हमें एक चीज का मान और निकालना है, किसका मान निकालना है, देखो किसका मान निकालना है, हमें दो चीज का मान निकालना था, पीएम स्क्वायर का और एएम स्क्वायर का, इसका मान निकाल चुके। अब मुझे ये A M square, A M square का मान निकालना, बिल्कुल सर निकाल देंगे, देखो वापस आओ। अब यहां पर आपको मैं छोटा सा समकोण त्रिभुज यहां पर दिखाने वाला हूं, देखो ये है हमारा A M O, A M O, ये क्या है समकोण त्रिभुज होने वाला, कैसे, ये है हमारा 90 अंश का, क्योंकि हमने जो यहां पर मैंने जीवा लिया था ए बी, ए बी पर हमने क्या किया है अभिलंब डाला है, तो यहां पर 90 अंश का कोण बना, 90 अंश के सामने वाली जो भुजा होती है ये क्या है ओ ए, ओ ए क्या हो जाएगा बच्चों आपका हो जाएगा ये कर्ण। तो कर्ण का वर्ग बराबर क्या होता है आधार का वर्ग लंब का वर्ग, तो कर्ण का वर्ग मतलब कि ओ ए का वर्ग बराबर क्या हो जाएगा, देखो लंब, चलो लंब मैंने यहां पर मान लिया, या फिर मैंने मान लिया पहले आधार को लेकर था, चलो आधार तो हमारा ये ओ एम हो जाएगा, तो ये हो जाएगा ओ एम का वर्ग प्लस, फिर हम लेते हैं लंब का वर्ग, चलो मैंने यहां पर लिया लंब को ए एम, तो ये हो जाएगा ए एम का वर्ग। मुझे निकालना है ए एम स्क्वायर का मान, तो मैंने क्या किया ए एम स्क्वायर को यहीं पर रखा, अब ओ ए स्क्वायर भी अपनी जगह पर, इसको मैं इस तरह पक्षांतर करूंगा तो ये हो जाएगा माइनस का ओ ए स्क्वायर हो चुका। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी हमें अच्छे से समझ में आ चुकी है। तो मैं क्या करूंगा ए एम स्क्वायर की जगह, ए एम स्क्वायर की जगह ये पूरा मान चिपकाने वाला हूं, जो कि था यहां पर डबल डबल ओ स्क्वायर क्यों जाएगा, ये एम होगा ना, ये हो जाएगा ओ एम, भाई इसको मैं इस तरह पक्षांतर करूंगा तो माइनस का ओ एम स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो यहां पर देखो क्या था O A square, O A square, ठीक है, दूसरे कलर से लिखता हूं, देखो आ जाओ देख लो, ठीक है, तो ये हो जाएगा ओ ए स्क्वायर, फिर था क्या माइनस का ओ एम स्क्वायर, माइनस का ओ एम स्क्वायर। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी समझ में आ चुकी है। अब इसको हम यहां से मिटाते हैं, इसको बस मैं आपको रफ में समझाया हूं, समझाने के लिए था ये, ठीक है। चलो आ जाओ, देखो अब क्या करेंगे नेक्स्ट लाइन में माइनस चिन्ह का दोनों के साथ करेंगे गुणा, दोनों पदों के साथ गुणा होगा तो ये हो जाएगा ओपी वर्ग माइनस ओ एम का वर्ग, माइनस चिन्ह का गुणा करेंगे तो दोनों का चिन्ह बदल जाएगा, प्लस वाला लिखा गया माइनस में और माइनस वाला सर लिखा चुका प्लस में, ये प्लस का ओ एम स्क्वायर और ये माइनस का ओ एम स्क्वायर, दोनों को निपटा देते हैं, दोनों निपट चुका। तो हमें क्या मिला सर, यहां पर मिला ओपी का स्क्वायर माइनस ओ ए का वर्ग। बोलो यहां तक की कहानी क्लियर है सर, बिल्कुल अच्छे से क्लियर है। अब देखो अभी हमें सिद्ध करना था P A into P B बराबर पी टी स्क्वायर। क्या बनाना है? पी टी स्क्वायर बनाना, ठीक है। चलो आ जाओ, कोई दिक्कत नहीं, बना देंगे। देखो देखो अब देखो यहां पर O से लेकर T, ये क्या है हमारा बच्चों, ये क्या है त्रिज्या, तो यहां पर भी 90 अंश का कोण बनेगा, ये भी 90 अंश का कोण बनने वाला है। अब मैं यहां पर क्या बताने वाला हूं, इस बात को नोटिस करना, आ जाओ। देखो देखो यहां पर ये 90 अंश का कोण बना है, तो यहां पर पीटीओ, पीटीओ क्या बनेगा बच्चों, एक समकोण त्रिभुज बनने वाला है। अब समकोण त्रिभुज में फिर से हम क्या करेंगे, पाइथागोरस प्रमेय का यूज करने वाला है। ये 90 अंश का कोण, तो 90 अंश के सामने वाली भुजा यानी कि ये ओपी, ओपी क्या हो जाएगा, कर्ण हो जाएगा। तो पाइथागोरस प्रमेय क्या कहता है कि किसी भी समकोण त्रिभुज में जो कर्ण का वर्ग होता है वो शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है। मतलब कि कर्ण का जो वर्ग है यानी कि ओपी का जो वर्ग है वो किसके बराबर होगा, आधार। चलो आधार मैंने इसको लिया, ओटी को लिया, तो ये हो जाएगा ओटी का वर्ग, ठीक है, प्लस फिर क्या होता है लंब का वर्ग। चलो हम यहां पर लंब मार रहे हैं ये पीटी को, तो सर ये हो जाएगा पीटी का वर्ग। क्या हो चुका बच्चों, पीटी का वर्ग हो चुका। हमें यहां पर क्या करना था, ओपी स्क्वायर का मान रखना था, तो ओपी स्क्वायर की जगह हम ये रख सकते हैं ओटी स्क्वायर प्लस का पीटी स्क्वायर हो जाएगा। बिल्कुल सर यहां तक की कहानी हमें अच्छे से समझ में आ चुकी है, ठीक है। चलो चिपका दो, कोई दिक्कत नहीं, आ जाओ आ जाओ, आ जाओ। देखो चलो तो बराबर ओपी स्क्वायर, तो ओपी स्क्वायर की जगह मैं यहां पर लिखने वाला हूं ओटी स्क्वायर, बिल्कुल से ओटी स्क्वायर हो चुका, माइनस ओ ए स्क्वायर। देखो अच्छा मैंने भी मान पूरा लिखा ही नहीं है, मान पूरा हमने लिखा ही नहीं है, देखो ठीक है, आ जाओ, देखो ये हो स्क्वायर, ठीक है। तो ओपी स्क्वायर, ओपी स्क्वायर का मान था ओटी स्क्वायर प्लस है तो फिर प्लस लगा यहां पर, फिर था प्लस के बाद क्या था पीटी स्क्वायर, तो ये हो जाएगा सर पीटी स्क्वायर माइनस का ये हो चुका ओ ए स्क्वायर, मैंने इसको एज it is लिख दिया। अब देखो यहां पर देखो, अब यहां पर एक बात नोटिस करना आप लोग, पहले मैं इसको मिटाता हूं, देखो क्या चीज, देखो अब देखो यहां पर O से लेकर A तक की अगर दूरी पूछूं क्या है सर, ये त्रिज्या है, और O से लेकर T तक की दूरी भी क्या बच्चों, ये त्रिज्या है। और हमें एक बात पता है कि त्रिज्या जो होती है वो हमेशा एक समान ही होती है, दोनों जगह बराबर होने वाली है। तो देखो बच्चों मुझे जो सिद्ध करना है उसमें पीटी स्क्वायर चाहिए, मात्र ये बस चाहिए, तो मुझे ये ओ ए स्क्वायर और ओटी स्क्वायर बिल्कुल नहीं चाहिए। तो मैं क्या करूंगा, ओटी स्क्वायर यानी कि ओटी स्क्वायर की जगह हम ओ ए रख सकते हैं, क्यों, क्योंकि ये दोनों क्या है, वृत्त की त्रिज्या है। तो मैं नेक्स्ट स्टेप में क्या करूंगा, देखो ओटी स्क्वायर की जगह मैंने रखा ओ ए स्क्वायर प्लस तो प्लस, फिर ये हो जाएगा पीटी स्क्वायर माइनस का ये हो चुका ओ ए का स्क्वायर। चाहो तो आप यहां पर रीजन में लिख सकते हो कि ओ ए बराबर ये है सर ओटी। देखो ये ओ ए और ये ओटी दोनों क्या है, वृत्त की त्रिज्या है, दोनों क्या बच्चों, वृत्त की त्रिज्या, बिल्कुल यहां पर चिपकाओ, वृत्त की त्रिज्याएं हैं, ठीक है। चलो चलो आपका पूरा काम हो चुका, पूरा 90% काम हो चुका, आपका आंसर आ चुका, नब्बे क्या पंचानवे परसेंट काम हो चुका है। देखो ये प्लस का ओ स्क्वायर है और ये माइनस का ओ ए स्क्वायर है, दोनों निपट चुका है। तो हमें क्या मिला है कि हमने P A into P B को लेकर सॉल्व कर रहे थे तो हमें फाइनल में मिला हुआ है पी टी स्क्वायर मिल चुका है। देख लो जो देख लो जो हमें सिद्ध करना था वो चीज आ चुका है। P A into P B is equal to P T square लाना था, यहां पर पी टी स्क्वायर लाना था और यहां पर ये आ भी चुका है, यही सिद्ध करना था। बिल्कुल लास्ट लाइन में चिपकाओ, यही सिद्ध करना था। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बिल्कुल यही जो क्वेश्चन है वो आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलने वाला है, हर हाल में आपसे बनना चाहिए। एक पेज का क्वेश्चन है, अगर ये आपका चित्र अच्छे से समझ में आ गया ना तो पूरा जो काम होता है वो आपका चित्र में ही हो जाता है। बस कैलकुलेशन वगैरह तो करना है और कैलकुलेशन करना में अच्छे से आता है, बिल्कुल ठीक है बच्चों। तो आज की इस क्लास में मैंने आपको तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को करा दिया है, तीनों में से कोई ना कोई एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने के लिए मिलने वाला है। अब कोई भी क्वेश्चन आपको पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ने वाली है। तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैंने करा दिया है। इस अध्याय के टोटल मैंने आपको दो पार्ट में वीडियो दिया है। जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते थे, टाइप्स ऑफ क्वेश्चन बनते थे, पी वाई क्यूज बनते थे, सारी चीजों को मैंने अच्छे से क्लियर करा दिया है। अगर वीडियो अच्छा लगता होगा तो बिल्कुल लाइक करना, कमेंट करना है, शेयर करना है। हम मिलेंगे अपने न्यू चैप्टर में, तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच।